Daily current news में अभी की खबर है, विश्व अंगदान दिवस 2022। प्रतिवर्ष 13 अगस्त को विश्व अंगदान दिवस यानी World Organ Donation Day के तौर पर मनाया जाता है। इस दिन का उद्देश्य अंगदान के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने के साथ ही लोगों को इसके लिए प्रतिज्ञा लेने हेतु प्रोत्साहित करना भी है। गौरतलब है कि अंग प्रत्यारोपण की आवश्यकता लगातार तेजी से बढ़ रही है, जिसके चलते हर साल बड़ी मात्रा में अंगदान की जरूरत होती है। अंगदान के जरिए अनुमानतः एक दाता द्वारा आठ से ज्यादा लोगों की जान बचाई जा सकती है। गुर्दे, यकृत, अस्थिमज्जा, हृदय, फेफड़े, कॉर्निया, अग्नाशय आदि को चिकित्सा उपचार के जरिए सफलतापूर्वक प्रेषित किया जा सकता है। अंगदान दो प्रकार के होते हैं। एक जीवित अंगदान, ये एक अंग प्रत्यारोपण प्रक्रिया है जिसमें एक जीवित व्यक्ति द्वारा एक गुर्दा, यकृत का एक हिस्सा और अग्नाशय का एक हिस्सा दान किया जाता है। वहीं मृत अंगदान ऐसे मामलों में होता है जहां व्यक्ति ब्रेन डेड घोषित किया गया हो अथवा वेंटिलेटर पर हो। गौरतलब है कि पहला अंगदान उन्नीस सौ चौवन में किया गया था, जब Ronald Lee हेरिक नामक एक व्यक्ति ने अपने जुड़वां भाई को एक किडनी दान की थी। डॉक्टर जोसेफ मरे ने उस प्रक्रिया का संचालन किया। इसके लिए उन्होंने अंग प्रत्यारोपण में प्रगति के लिए 1990 में फिजियोलॉजी या मेडिसिन में नोबेल पुरस्कार भी जीता। भारत में मानव अंग और ऊतक प्रत्यारोपण अधिनियम अंगदान को विनियमित करता है। यह कानून मृतक और जीवित दोनों लोगों को अंगदान की अनुमति देता है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार भारत में लगभग शून्य दशमलव शून्य एक प्रतिशत लोग मृत्यु के बाद अंगदान करते हैं।
पीसीएस परीक्षाओं से जुड़ी हर ज़रूरी जानकारी के लिए हमने शुरू किया है एक नया कार्यक्रम साइंस दिस वीक. ये कार्यक्रम हर रविवार दोपहर 12 बजे दृष्टि पीसीएस चैनल पर प्रसारित होता है।